Hello everyone, welcome to this class. मेरा नाम है पुरुषोत्तम पांडे। दोस्तों, आज के इस क्लास में हम लोग काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं, कंप्यूटर के प्रकार। कंप्यूटर के प्रकार JSSC के जितने भी परीक्षा होना होने जा रहा है, अभी सीजीएल होने जा रहा है या फिर एक्साइज का एग्ज़ाम होगा या फिर एलडीसी का एग्ज़ाम होगा, जितना भी परीक्षा होने जा रहा है सबके लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक है। सब सारे एग्ज़ाम्स में प्रीवियस ईयर में ये इस टॉपिक से परीक्षा आपको क्वेश्चन आपको दिख जाएगा। और जितना भी आपका से, इसमें क्लासेस आ रहा है ना, अगर आप सारा क्लासेस को फॉलो करिएगा तो जितना भी परीक्षा आने वाला है JSSC का, सीजीएल हो, सीएचएसएल होगा या फिर आपका एक्साइज का एग्ज़ाम होगा, जितना भी एग्ज़ाम होगा, यहाँ से कंप्यूटर से इस क्लासेस से, इन क्लासेस से पक्का भिड़ेगा, हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी लेता हूँ। अगर आप ये क्लासेस कर लोगे, एग्ज़ाम हॉल में जब बैठोगे, पेपर आपके सामने होगा, कंप्यूटर का क्वेश्चंस देखोगे तो मुझे दुआ दोगे कि यहाँ से एग्जाम क्लस्टर से आपने कोर्स, ये जो कोर्स था फ्री ऑफ कॉस्ट कंप्लीट किया। ठीक है, मेरे बारे में मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। मेरा नाम पुरुषोत्तम पांडे और मैंने कंप्यूटर एप्लीकेशंस में ग्रेजुएशन प्राप्त किया है। मैं थोड़ा सा मैं अपने कॉम्पिटिटिव एक्सपीरियंस के बारे में बता देता हूँ। S S C M T S two thousand twenty two जो सेंट्रल लेवल का परीक्षा होता है एम टी एस का, उसमें मैंने 121 स्कोर किया है आउट ऑफ 150। ठीक है, S S C stenographer grade C और ग्रेड डी 2022 जो था सेंट्रल लेवल वाला स्टेनो का एग्ज़ाम, उसको मैं उसको हम क्वालिफाई किए थे। और S S C C G L जो प्री है, सो सेंट्रल लेवल का सी जी एल है, वो हम दो बार क्वालिफाई कर चुके हैं। ठीक है, तो ये मेरे बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन था, जानकारी था। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज के क्लास को जो कि Types of computer है उसको देखते हैं। ठीक है, और हाँ, हम बता दें कि अगर आप पिछला क्लास को नहीं फॉलो किए हैं, ठीक है, तो यहाँ पे लिंक हम आपको डाल दे रहे हैं, यहाँ से आप जाके पहला जो क्लास है हमारा कि कंप्यूटर क्या क्या इतिहास था उसको भी जाके देख सकते हैं। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में भी आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी जाके चेक कर सकते हैं।
जैसा कि मैंने कल बताया था आप लोगों को कि कंप्यूटर जो है वो हर वो चीज़ है जो कि कैलकुलेट कर सकता है। तो ऐसे तो बहुत सारे डिवाइसेस हैं, बहुत सारे मशीन्स हैं जो कैलकुलेट कर सकती हैं। तो क्या सभी वो कंप्यूटर है? जैसे कि थर्मामीटर, तो वो कैलकुलेट करती हैं टेम्परेचर। अब जैसे कि वोल्ट मीटर, वो कैलकुलेट करते हैं वोल्टेज जो स्टेबलाइज़र में हमारे घरों में होता है। और इसके साथ साथ कैलकुलेटर जो नंबर जोड़ने के काम आता है दुकान में। तो जी हाँ, ये सारे के सारे कंप्यूटर हैं। तो अब जब इतने सारे कंप्यूटर्स हो गए हैं तो हम उनकी स्टडी करने के लिए उनको कैटेगराइज कर लेते हैं। ठीक है, उनको उनको हम बांट देते हैं। तो अब बांट सकते हैं हम लोग उसके साइज़ के हिसाब से, उनकी कैपेसिटी के हिसाब से। कैपेसिटी मतलब उनकी कितनी क्षमता है, ठीक है, उसके हिसाब से बांटा जा सकता है। कैरेक्टरिस्टिक्स, उनकी जो गुणवत्ता है, ठीक है, जो उनमें खासियत है, उसके हिसाब से भी बांटा जा सकता है। और डेटा हैंडलिंग कैपेसिटी, ठीक है, तो वो कितना डेटा प्रोसेस कर सकते हैं उसके हिसाब से भी हम बांटते हैं। तो चलिए हम एक एक करके कंप्यूटर को बांटते हैं अलग अलग कैटेगरीज में और उन्हें और अच्छे से समझते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम साइज के हिसाब से बांटेंगे तो देखिए कंप्यूटर को के चार टाइप्स निकल के आते हैं। एक तो सबसे पहले माइक्रो कंप्यूटर्स, इससे आप काफ़ी ज़्यादा रूबरू हैं क्योंकि ये आप अपने घरों में और इनफैक्ट अभी भी आप यूज़ कर रहे हो, तो ये माइक्रो कंप्यूटर में आएगा। माइक्रो कंप्यूटर्स जो है इसके कुछ कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि एक तो माइक्रो प्रोसेसर होता है जो कंप्यूटर की बुद्धि जिसे कह, कही जाती है, जहाँ पे सारा आपका जो भी प्रोसेस होता है यहीं पे उसे उस पे उस पे काम किया जाता है, जो भी आप इनपुट डालते हैं, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर में ही। और ये सीपीयू के अंदर होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। हम इसे डिटेल में पढ़ेंगे, पर अभी के लिए बस हम इतना समझ लेते हैं कि सीपीयू के अंदर माइक्रो प्रोसेसर होता है जो कि जहाँ पे सारा प्रोसेस का प्रोसेसेस असल में असल में एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। तो ये कंप्यूटर की बुद्धि माना मानी जाती है, ठीक है। इसके बाद फिर मेमोरी भी कंप्यूटर का यूनिट होता है, जहाँ पे सारा जो डेटा है आपका, जो भी आपने अपने कंप्यूटर में डाला है, यहीं पे मेमोरी में स्टोर होता है, ठीक है। और इसके बाद फिर हम आते हैं तो इनपुट यूनिट होता है, जहाँ से कंप्यूटर अपने जो इंस्ट्रक्शंस है या फिर जो भी उन्हें डेटा लेना होता है, ठीक है, तो वो इनपुट यूनिट से लेती है। जैसे कि माउस हो गया, जैसे कि आपका जो स्क्रीन है, ठीक है, अगर आप मोबाइल में ये क्लास कर रहे हो तो आपका जो स्क्रीन है और जो टच स्क्रीन है वो उसका इनपुट यूनिट हो जाएगा, ठीक है। तो जहाँ से भी वो इंस्ट्रक्शंस लेता है, ठीक है, इनपुट लेता है, वो हो गया इनपुट यूनिट। और उसके बाद फिर होता है आउटपुट यूनिट, जैसे कि आपका कंप्यूटर का स्क्रीन, जैसे कि प्रिंटर, तो आउटपुट यूनिट होता है, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल्स हैं, माइक्रो कंप्यूटर्स के एग्जाम्पल है जैसे कि डेस्कटॉप, ठीक है, लैपटॉप, स्मार्टफोन है, टैबलेट्स, स्मार्टफोन्स, ये सारे माइक्रो कंप्यूटर्स के अंदर आते हैं, ठीक है। और इसके बाद फिर आता है main frame computer. Main frame computer size में काफ़ी बड़े होते हैं और इनका जो डेटा हैंडलिंग कैपेसिटी है वो माइक्रो कंप्यूटर्स, जो आपके पास स्मार्टफोन है, जो आपके पास घर पे लैपटॉप या डेस्कटॉप है, आपने देखा है, ठीक है, तो इनसे काफ़ी ज़्यादा इनकी कैपेबिलिटी होती है क्योंकि एक साथ ये hundred and hundreds of users को हैंडल कर सकते हैं। तो ये कंप्यूटर को यूटिलाइज किया जाता है ऑर्गेनाइजेशंस में, जैसे कि बैंक्स में हो गया, फिर रेलवेज में या फिर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस में यूज़ किया जाता है। जैसे टिकट बुकिंग के लिए रेलवे जो यूज़ करती है तो वहाँ वो मेन फ्रेम कंप्यूटर ही यूज़ करती है, ठीक है। तो मेन फ्रेम कंप्यूटर के बारे में और मैं बताऊँ तो एक साथ यहाँ पे कई सारे यूज़र्स एक साथ यूज़ कर सकते हैं। मल्टी प्रोग्रामिंग मल्टी प्रोग्रामिंग भी इसकी खासियत होती है, मतलब एक की खासियत होती है, मतलब एक साथ कई सारे यूज़र्स प्रोग्राम कर सकते हैं इस पर। प्रोग्रामिंग के बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है, आगे की क्लासेस में। और इसके साथ इनका जो परफॉर्मेंस होता है बहुत ज़्यादा होता है और एक साथ hundreds hundreds and hundreds of users इस्तेमाल कर सकते हैं इस कंप्यूटर का, जबकि जो हमारा मेन माइक्रो कंप्यूटर है ये एक बार में एक ही यूज़र इसको इस्तेमाल कर सकता है। जो आपके पास आपका फ़ोन है, एक साथ क्या दो यूज़र उसे इस्तेमाल कर सकता है? तो नहीं, ठीक है। लेकिन जो मेन फ्रेम कंप्यूटर होते हैं, जैसे कि जो बैंक्स का जो जैसे मान लीजिए आपने ट्रांजैक्शन किया, ठीक है, तो एक साथ कई सारे यूजर्स ट्रांजैक्शन एक बार में ही करते हैं, ठीक है, एक ही टाइम पे कर रहे होते हैं, जैसे कि एटीएम के लिए। तो यहाँ पे जो ये सिस्टम है, ठीक है, तो ये कैसे हैंडल होता है? तो ये मेन फ्रेम कंप्यूटर के थ्रू हैंडल किया जाता है, ठीक है। इसके साथ साथ साइंटिफिक रिसर्च सेंटर्स में भी मेन फ्रेम कंप्यूटर यूज होते हैं, कंपनीज में यूज होते हैं और गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट में भी यूज किए जाते हैं मेन फ्रेम कंप्यूटर्स की। रेलवेज, पेइंग एम्प्लॉयज़, जो एम्प्लॉय को टिक पैसा जाता है हर महीने का, वो भी मेन फ्रेम कंप्यूटर से किया जाता है। टिकट बुकिंग, जैसे आईआरसीटीसी एक बार में लाखों लाखों टिकट बुक्स होते हैं, तो वो मेन फ्रेम कंप्यूटर का मदद लिया जाता है वो मेंटेन करने के लिए, ठीक है। तो अब हम समझते हैं मिनी फ्रेम कंप्यूटर्स को, या फिर आप इसे मिनी कंप्यूटर भी कह सकते हैं, ठीक है। तो इनका जो साइज़ है वो माइक्रो कंप्यूटर से ज़्यादा बड़ा होता है, लेकिन ये मेन फ्रेम कंप्यूटर से छोटे होते हैं। तो इसी तरह से इनका जो कैपेबिलिटीज़ है, ठीक है, जो डेटा हैंडलिंग पावर है और जो प्रोसेसिंग पावर है वो मेन फ्रेम कंप्यूटर जितना तो होता नहीं है, लेकिन जो माइक्रो कंप्यूटर जो हमारे यहाँ होते हैं उनसे कहीं ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये है मिनी, मिनी कंप्यूटर्स, एक साथ कई सारे यूजर्स यूज़ कर सकते हैं इसे। और इसमें होता क्या है कि एक साथ कई सारे सीपीयू आपस में कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। और इनका यूज़ इंस्टीट्यूशंस में किया जाता है, जैसे कि बिलिंग काउंटर्स के लिए, ठीक है, जैसे मॉल वगैरह में होता है ना, तो वहाँ पे यूज़ किया जाता है। अकाउंटिंग के लिए यूज़ किया जाता है और रिकॉर्ड मैनेजमेंट के लिए भी, जैसे कि लाइब्रेरी वगैरह जो बड़े-बड़े लाइब्रेरी होते हैं वहाँ पे भी यूज़ किया जाता है। तो इनका काम इस तरह से होता है, ठीक है। और इसके बाद फिर आता है सुपर कंप्यूटर, जो कि सुपर कंप्यूटर जो कि ये थोड़ा इंपॉर्टेंट टाइप है, ठीक है। तो सुपर कंप्यूटर का नाम आपने काफ़ी ज़्यादा सुना होगा। सुपर कंप्यूटर साइज में काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है और इनका जो प्रोसेसिंग पावर होता है वो सबसे ज़्यादा होता है जितने भी कंप्यूटर टाइप्स हैं, ठीक है, उसमें सबसे ज़्यादा होता है। और ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव भी होता है, हेवीली एक्सपेंसिव होता है। और साथ में ये सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट होते हैं, सबसे ज़्यादा पावरफुल होते हैं।
और सबसे बड़े भी होते हैं, मेन फ्रेम कंप्यूटर से भी बड़े होते हैं, ठीक है। तो ये trillions and trillions of instructions एक बार में ले सकते हैं और उन्हें प्रोसेस भी कर सकते हैं। इनका काम रिसर्च में लाया जाता है, ठीक है। मेन फ्रेम कंप्यूटर्स भी यूज़ किए जाते हैं, लेकिन इनका ज़्यादा यूज़ किया जाता है सुपर कंप्यूटर्स, जैसे कि न्यूक्लियर, न्यूक्लियर जो एटॉमिक रिसर्च होता है, जहाँ पे, जहाँ पे न्यूक्लियर रिसर्च होता है वहाँ पे यूज़ किया जाता है। साथ ही जो मौसम विभाग का काम होता है वो भी वेदर फोरकास्टिंग का भी काम इन्हीं के मदद से किया जाता है। और साथ ही जैसे कि नासा हो गया, इसरो हो गया, इसरो हो गया, जब आप सैटेलाइट, बहुत सारा सैटेलाइट से लेकर इंफॉर्मेशन एक साथ प्रोसेस करते हैं, तो इस तरह का जो काम हो गया जो हेवी, बहुत ज़्यादा हेवी होता है, ठीक है, वहाँ पे सुपर कंप्यूटर्स को एम्प्लॉय किया जाता है, ठीक है। आ, कुछ कुछ सुपर कंप्यूटर्स जैसे कि इंडियन सुपर कंप्यूटर्स, जैसे परम प्रवेग है, परम शक्ति है, परम गंगा है, ठीक है। तो ये आई आई टीज़ में और कई सारे ऐसे रिसर्च इंस्टीट्यूट्स जहाँ पे कई बहुत ज़्यादा ऐसा क्वांटम फिजिक्स हो गया, न्यूक्लियर फिजिक्स हो गया, इन पे जहाँ पे काम होता है, जिन पे रिसर्च, जहाँ पे रिसर्च होता है वहाँ पे सुपर कंप्यूटर को एम्प्लॉय किया जाता है, ठीक है। दोस्तों ये था कंप्यूटर के साइज़ के हिसाब से बांटकर हमने, हमने उसे समझने का कोशिश किया। अगर हम उनके काम करने की जो प्रणाली है, जिस हिसाब से वो काम करते हैं, जिस सिद्धांतों पे काम करते हैं, अगर उन्हें पे हम बांटें कंप्यूटर को और जो डेटा हैंडलिंग तौर तरीके हैं, उनके एबिलिटीज़ हैं, उनके हिसाब से बांटे तो कंप्यूटर को तीन भागों में बांटा जाता है। इससे पहले जो हमने साइज़ के हिसाब से पढ़ा वो इम्पॉर्टेंट है, ये थोड़ा लेस इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप जो नोट्स बना रहे हो उसी हिसाब से बनाना, ठीक है, लेकिन पढ़ो सारा, क्योंकि क्या पता इस पार्ट से भी आ जाए, ठीक है। तो एनालॉग कंप्यूटर जो है, इसका पहले मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। एनालॉग कंप्यूटर जैसे कि स्पीडोमीटर, मर्क्यूरी थर्मामीटर, थर्मामीटर, तो इस तरह के डिवाइसेस को बोला जाता है एनालॉग कंप्यूटर। एनालॉग कंप्यूटर में जो डेटा होता है वो डिसकंटिन्यूअस होता है, ठीक है, तो डिसकंटिन्यूअस नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो डेटा आता है वो कंटिन्यूअस रहता है, जैसे स्पीडोमीटर, ठीक है, तो वो, ठीक है, तो वो जो है वो रीड करके, जो डिसकं जो कंटिन्यूअस डेटा होता है उसे रीड करके हमें रीडिंग देता है। यहाँ पे जो डेटा मिलता है वो कंटिन्यूअस होता है, ठीक है, लगातार वो डेटा मिलते रहता है उस डिवाइस को, अपने कंप्यूटर को, और उसके साथ साथ ये जो, जो डेटा मिलता है वो कंटिन्यूअसली वैरी करता रहता है। तो ये डेटा को वो प्रोसेस करता है और उसके बाद फिर हमें जो आउटपुट है वो डिजिट्स में मिलता है। तो यहाँ पे इस तरह से वोल्टो, वोल्ट मीटर, इलेक्ट्रिक करंट जो नापने के लिए एम मीटर यूज़ किया जाता है और प्रेशर नापने के लिए जो यूज़ किया जाता है डिवाइस, तो इस तरह के सारे डिवाइसेस जो हैं, जो कंप्यूटर्स हैं, उन्हें हम एनालॉग कंप्यूटर के कैटेगरी में रखते हैं। एक बार फिर से समझने की कोशिश करेंगे, ऐसे डिवाइसेस, ऐसे मशीन्स, ऐसे कंप्यूटर्स जो कि जहाँ पे जिनका जो डेटा जो रिसीव करते हैं वो कंटिन्यूअस होता है, ठीक है, तो कंटिन्यूअस होता है और साथ में ये लगातार वैरी करते रहते हैं। तो ऐसे जो डिवाइसेस हैं जो जिनको जो इनपुट है जो इस हिसाब से दिया जाता है और फिर वो आउटपुट जो है वो डिजिट्स में हमें ला कर देते हैं। ऐसे कंप्यूटर्स को हम एनालॉग कंप्यूटर बोलते हैं, जहाँ पे डेटा जो है वो कंटिन्यूअस होता है और साथ में ही वो वैरी करते रहता है लगातार, ठीक है। तो इन्हें हम बोलते हैं एनालॉग कंप्यूटर, ठीक है। और इसके बाद फिर हम पढ़ेंगे डिजिटल कंप्यूटर के बारे में। तो डिजिटल कंप्यूटर्स हो गया हमारा, जैसे कि डिजिटल क्लॉक हो गया, उसके बाद फिर अकाउंटिंग मशीन्स हो गया, ठीक है, कैलकुलेटर्स हो गया, जहाँ पे जो डेटा है, जो इनपुट है, ठीक है, जो हम कंप्यूटर को इनपुट दे रहे हैं वो हम बाइनरी फॉर्म्स में देते हैं, ठीक है। बाइनरी फॉर्म्स मतलब जैसे अपना कंप्यूटर है, ठीक है, वो जो भी आप इंस्ट्रक्शंस उससे दे रहे हो वो आप ज़ीरो और वन के फॉर्म में दे रहे होते हैं, ठीक है। जैसे कि हम अब अगर मान लीजिए मैंगो टाइप करते हैं तो वो कंप्यूटर्स के लिए वो मैंगो को M A N G O mango वो फॉर्म बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट कर लेता है। जैसे ए के लिए ज़ीरो ज़ीरो वन ये कोड है, ठीक है। तो इसी तरह से एम के लिए, एन के लिए, जी के लिए और ओ के लिए ये अलग-अलग कोड्स बना देता है, ठीक है। तो एम के लिए भी कुछ कोड होता होगा, ठीक है। तो मुझे वो याद नहीं है बाइनरी कोड अभी। तो इस तरह से हर एक चीज़ों के लिए बाइनरी कोड बना हुआ है और कंप्यूटर के लिए वही बाइनरी कोड पे वही वो काम करता है। तो इस तरह से जो कैलकुलेटर्स हैं, जो टैबलेट्स हैं, जो डिजिटल वॉचेज़ हैं, स्मार्टफोन्स हैं और हमारे यहाँ जो डेस्कटॉप है, ठीक है, तो ये सारे के सारे डिजिटल कंप्यूटर्स हैं जहाँ पे इनपुट जो है वो डिजिट्स में, जो बाइनरी डिजिट्स में मिलता है और उसके बाद वो प्रोसेस करके वो उसी फॉर्म में, ठीक है, जो डिजिटल फॉर्म में है वो आपको रिप्लाई करते हैं, मतलब आउटपुट देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये डिजिटल कंप्यूटर हो गया। और इसके बाद फिर आता है हाइब्रिड कंप्यूटर। तो जैसा कि इसका नाम है, ये इसी तरह से, इसी तरह से इसका काम भी है। ये एनालॉग एनालॉग कंप्यूटर और डिजिटल कंप्यूटर ये दोनों के ही प्रिंसिपल्स पे काम करते हैं। जैसे कि जो पेट्रोल पंप में जो मशीन है, ठीक है, उसे इनपुट जो है, ठीक है, वो हम कंप्यूटर में डिजिट्स डाल के देते हैं और उसके बाद फिर वो काम जो है वो पेट्रोल कितना लीटर वहाँ पे ट्रांसफ़र हुआ और उसके हिसाब से फिर कैलकुलेट करके हमें डिजिटल फॉर्म में देता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो एक कंप्यूटर जो कि डिस्क्रीट वैल्यूज़, ठीक है, कंटिन्यूअस कंटिन्यूअसली उसे मिल रहा है लेकिन वैरी कर रहा है, ठीक है, जो वैल्यू है वो कंटिन्यूअसली वैरी कर रहा है, उस पर भी वो काम कर रहा है और साथ ही साथ वो आपको जो रिजल्ट है वो डिजिटल फॉर्म में आपको लाके दे रहा है, ठीक है। तो इस तरह से ये हाइब्रिड कंप्यूटर का एग्जाम्पल है, ठीक है। एक बार और फिर से हम समझने का कोशिश करेंगे। हाइब्रिड कंप्यूटर जैसा कि नेम है इसका, ये एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर्स दोनों के प्रिंसिपल्स पे काम करता है, ठीक है।
तो यहाँ पे ये एनालॉग सिग्नल्स को, जो एनालॉग सिग्नल्स हैं जो डिस्क्रीट जो वैल्यू आ रहा है, ठीक है, जो वैल्यूज़ इन्हें मिल रहा है, उन्हें वो डिजिटल फॉर्म में ट्रांसफॉर्म कर देता है और उसके बाद फिर उन्हें प्रोसेस करके हमें वो डिज़ायर्ड आउटपुट देता है, ठीक है। तो ये हो गया हाइब्रिड कंप्यूटर्स। तो इस तरह से दोस्तों हमने कंप्लीट कर लिया है types of computers. I hope आपको समझ में आ गया होगा, और अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप वापस से रिपीट करके इस लेक्चर को देख सकते हैं।
अगर आप JSSC CGL पेपर थ्री का जो क्वेश्चंस आने वाला है, वैसे ही एग्जाम पैटर्न बेस्ड, वैसे ही डिटो क्वेश्चन पेपर, वैसे ही पैटर्न अगर आप चाहते हैं, ठीक है, वैसे ही प्रैक्टिस टेस्ट चाहते हैं, वैसे ही सैम्पल पेपर चाहते हैं, तो आप हमारा जो प्रैक्टिस टेस्ट है वो ले सकते हैं, उसके साथ तैयारी कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। अभी जो पीजीटी का पेपर आया है वैसे ही आपको क्वेश्चंस मिलेगा, वैसे ही आपको पैटर्न मिलेगा। बहुत सारा क्वेश्चंस तो एग्जैक्टली डिटो मैच कर जा रहा है हमारे प्रैक्टिस टेस्ट के साथ, ठीक है। अभी डिस्कशन होगा कुछ दिनों में तो आपको देखने को मिलेगा कि सेम क्वेश्चन जो है, सेम क्वेश्चन आपको हमारे प्रैक्टिस टेस्ट में मिलेगा और वही क्वेश्चन पीजीटी में भी आया है। तो आप हमारे साथ तैयारी कर सकते हैं। इंग्लिश और हिंदी दोनों में 10 प्रैक्टिस टेस्ट आपको मिलेगा, सैम्पल पेपर मिलेगा, जैसा आपका पेपर थ्री होने वाला है ना वैसे ही डिटो, ठीक है। और ये जो पेपर है एक्सपर्ट्स ने तैयार किया है, बारीकी के साथ हर एक क्वेश्चन को छांट छांट के डाला गया है ताकि एग्जाम के साथ डिटो मैच करे, पैटर्न मैच करे, क्वेश्चंस मैच करे, ठीक है। सॉल्यूशंस भी दिया जाता है डिटेल में, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में आपको मिलेगा, ठीक है। और साथ ही साथ मैं आपको बहुत गर्व से कह सकता हूँ कि आ, मार्केट में बहुत बड़े-बड़े नाम हैं, लेकिन उनका जब पेपर प्रैक्टिस टेस्ट आप उठा के देखिएगा तो बहुत सारा त्रुटि रहता है, बहुत सारा गलती रहता है, लेकिन हमारे पेपर में आपको गलतियां नहीं मिलेगा। हमने एक एक क्वेश्चन को जांचा है तब जाके हमने एप्लीकेशन में डलवाया है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कमेंट में भी हम डाल देंगे, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। और एक टेस्ट फ्री है, तो जाके आप देख सकते हैं कि कैसा है कैसा नहीं है, ठीक है। और ये सारा चीज़ जो आपको मिल रहा है वो सिर्फ वन हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपये में मिल रहा है, सिर्फ वन हंड्रेड फोर्टी नाइन। इतना का मोबाइल रिचार्ज, इससे ज़्यादा का मोबाइल रिचार्ज होता है आज के डेट में। और ये प्राइस पे लेने के लिए आपको कूपन कोड इंस्पेक्टर यूज़ करना है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और पढ़ते हैं कंप्यूटर।